Hello everyone, हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं SSC CGL में टोटल 21 शिफ्ट हुए थे 2021 में, ठीक है। तो उनमें से जो GRAMMATICAL ERRORS के क्वेश्चन थे, यानी कि कौन से सेंटेंस के कौन से पार्ट में एरर है, वो वाले क्वेश्चन सब हम लोग करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो ये डायरेक्शन दिया गया है कि चार पार्ट है, उनमें से कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, you must avoid riding in crowded bus और travelling in a metro during rush hour as both are quite unpleasant experience. तो इनमें से कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है। तो कौन से पार्ट में एरर है ये बताना है आपको। उम्मीद है आपने आंसर कर दिया होगा। तो आंसर है ए नंबर पे, ठीक है, as both are quite unpleasant experience, यानी कि ये वाले पार्ट पे। क्यों ऐसा होता है, देखिए क्वाइट दो होते हैं, ठीक है, Q U I E T, जिसका मतलब होता है कि शांत होता है या हल्ला गुल्ला नहीं होता, ठीक है, उसको बोलते हैं क्वाइट, क्वाइट जिसको शांत बोलते हैं हम लोग। और एक होता है क्वाइट, ठीक है, जिसका मतलब होता है कुछ हद तक, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे रश आवर की बात कर रहे हैं, यानी कि क्राउडेड बस की बात कर रहे हैं, तो कौन सा होगा, कुछ हद तक क्राउड होना, ठीक है। तो कौन सा होगा, Q U I T होना चाहिए था, यहाँ पे Q U I E T लिखा हुआ था, इसका मतलब ये वाला पार्ट में एरर हो जाएगा, ठीक है। तो क्या सेंटेंस होगा सही, you must avoid riding in crowded bus और travelling in a metro during rush hour as both are quite unpleasant experience, ठीक है। यहाँ के क्वाइट में और यहाँ के क्वाइट में डिफरेंस है, इसका मतलब होता है अप टू सर्टेन डिग्री, यानी कि कुछ हद तक, और यहाँ का मतलब होता है क्या, नो नॉइस या फिर काम, शांत, ठीक है। तो ये था आंसर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Had you not reach in time we will have lost our lives, ठीक है। तो इसका, इसके कौन से पार्ट में एरर है, ये सेंटेंस कह रहा है कि तुम अगर नहीं पहुंचते टाइम पे तो हम लोग की ज़िंदगी, हम लोग ज़िंदगी अपना गंवा बैठते, ठीक है, लाइफ्स गंवा बैठते, या हम लोग का ज़िंदगी नहीं रहता और, ठीक है। तो ये कंडीशनल सेंटेंस है, अगर तुम नहीं पहुंचते तो ऐसा होता, ठीक है। तो ये कंडीशनल सेंटेंस है, और किस तरह का कंडीशनल है, थर्ड कंडीशनल। थर्ड कंडीशनल में आपको याद होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो नोट कर लीजिए। थर्ड कंडीशनल में if clause के साथ हैड प्लस we three आता है, जो कि है यहाँ पे हैड प्लस we three है, ठीक है। और जो मेन क्लॉज है उसके साथ would have plus V three आता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए will have plus V three है, जो कि गलत हो जाएगा, क्या होगा, would have plus V three होना चाहिए, यानी कि सेंटेंस क्या होगा, had you not reach in time we would have lost our lives. समझ में आया? तो थर्ड कंडीशनल याद रखना है आपको, ठीक है। क्या होता है, had plus V three if clause के साथ और मेन क्लॉज के साथ would plus have plus V three, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The wood cutter felled some trees with hardly many effort at all. कौन से पार्ट में एरर है आपको ये बताना है, ठीक है। उम्मीद है आपने आंसर कर लिया होगा। तो एन, यहाँ पे एरर है कहाँ पे, यहाँ पे मेनी एफर्ट एट ऑल, यानी कि ये वाला पार्ट कहाँ पे है लिखा हुआ, ए नंबर पे। ए नंबर पे इसलिए ऐड है, हार्डली का मतलब क्या होता है, नेगेटिव। हार्डली का मतलब माने मुश्किल से कुछ, ठीक है। तो हार्डली के साथ क्या आएगा, एनी आएगा, हार्डली एनी एफर्ट, ठीक है, ना के मेनी आएगा, ठीक है। हार्डली एनी का मतलब क्या होता है, ऑलमोस्ट नो, ना के बराबर, नेग्लिजिबल, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, the wood cutter felled some trees with hardly any effort at all. यहाँ पे क्या था लिखा हुआ, मेनी था, तो हार्डली के साथ एनी आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, answer A number. The river appears to have got its name from the town nearby, ठीक है, इसके कौन से पार्ट में एरर है, उम्मीद है आपने आंसर कर लिया होगा। तो इसके कौन से पार्ट में एरर है पहले तो यहीं से देखिए, ठीक है। The river लिखा हुआ है, यानी कि सिंगुलर ना, ना सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए, बिल्कुल सही है, एस लगा करके वर्ब सिंगुलर है, तो ये सारा कुछ सही दिख रहा है अभी तक, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, नो एरर आएगा, ठीक है। यहाँ पे नो एरर का भी ऑप्शन था, तो इसमें कौन सा आएगा, नो एरर, because सब सेंटेंस प्रॉपर वे में लिखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Lack of required vitamins and minerals lead against several complications in human body, इनमें इनमें से कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है। दो टर्म होता है, एक होता है लेड अगेंस्ट, एक होता है लेड टू, ठीक है। अगर विटामिन की कमी होगी तो क्या होगा, सेवरल कॉम्प्लिकेशंस आएंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा लीड टू होता है, लीड अगेंस्ट का मतलब उसके आ, उस, उसके अपोजिट में, उसके अपोजिट में तो नहीं होगा, क्या होगा, हो जाएगा लीड टू, माने वो आपको लेके जाएगा कहाँ पे, कॉम्प्लिकेशंस की ओर लेके जाएगा, ठीक है। तो लीड टू होगा आंसर, यानी कि लीड अगेंस्ट गलत हो जाएगा। लीड अगेंस्ट का मतलब होता है टू लीड समवन और समथिंग इन अटैक और अपोजिशन, ठीक है। तो सही सेंटेंस क्या होगा, lack of required vitamins and minerals lead to several complications in the human body, ठीक है, ये होगा आंसर। आगे बढ़ते हैं। The Dussehra celebration in Mysore this year are grandest than any other part of the state, ठीक है। तो इसके कौन से पार्ट में एरर है आपको ये बताना है। उम्मीद है आपने आंसर कर दिया होगा। देखिए यहाँ पे ग्रैंडेस्ट लिखा है, फिर then लिखा है, then का मतलब तो कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो कंपेरेटिव डिग्री आना चाहिए। ग्रैंडेस्ट अगर होता तो the grandest माने the article आना चाहिए, डिफिनेट आर्टिकल आना चाहिए था। तो आ, क्या होगा, और कंपेयर किसके साथ कर रहे हैं, other part of the state, ठीक है। तो यहाँ पे कंपेयर कंपेरिजन हो रहा है, ना कि उसको सुपरलेटिव बता रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, ग्रैंडर। तो सही सेंटेंस क्या होगा, the Dussehra celebration in Mysore this year are grander than any other part of the state. इसी तरह का और एक एग्जाम्पल है, Ludhiana is more populated than any other part in Punjab, ठीक है, कंपेयर हो रहा है।
The principal request to the teachers to monitor and take care of the of the small children. इसके कौन से पार्ट में एरर है? वीडियो को पॉज करके एक बार देखिए पूरा सेंटेंस। तो प्रिंसिपल रिक्वेस्ट करता है टीचर्स से कि आप मॉनिटर कीजिए और देखभाल कीजिए किसका, चिल्ड्रेन को, ठीक है। यहाँ पे टीचर्स के साथ एपोस्ट्रोफ एस लगा हुआ है, जिसका मतलब क्या होता है, पॉजिटिवनेस। यहाँ तो पॉजिटिवनेस का कोई बात ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे बात हो रहा है टीचर्स, यानी कि बहुत सारे टीचर्स हैं तो टीचर्स, ठीक है। तो पॉजिटिवनेस ये गलत हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, simply the principal request the teachers to monitor and take care of the small children, तो टीचर्स होगा, ठीक है, एपोस्ट्रोफ एस नहीं आएगा। It has been only through writing that man have been able to spread their ideas to mankind. तो इसका, इसके कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है, तो इसके पार्ट में एरर है फर्स्ट पार्ट में, यानी कि फर्स्ट पार्ट यहाँ पे इट है, इट हैव लिखा हुआ है, ये वाले पार्ट, सी वाले पार्ट में। क्यों? क्योंकि इट के साथ क्या आता है, कौन सा प्रोनाउन आता है, इट की, इट जो लगता है वो, वो किसके साथ लगता है, वो हैज़ के साथ लगता है, यानी कि हैज़ आएगा इट के साथ, ठीक है। और हैव कौन से प्रोनाउन के साथ यूज़ करते हैं, आई, you, we, दे, दे। यहाँ पे क्या था, इट, तो इट के साथ क्या आएगा, has. It has been only through writing that man have been able to spread their ideas to mankind. तो ये भी नोट कर लीजिए अगर आपको नहीं पता है तो, ठीक है। आई के साथ हैव आएगा, यू के साथ हैव आएगा, वी के साथ हैव और दे के साथ हैव, शी, ही, इट के साथ हैज़ आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Would you like to have some fries along with your coffee sir, ask the waiter. इनमें से कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है, बताना है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है would you liked, would you liked होता है कि वुड you like होता है, ठीक है। ऐसे भी, आ, आप ऐसे भी कर सकते हैं कि मॉडल्स के साथ क्या आता है, ठीक है, मॉडल्स के साथ वर्ब का बेस फॉर्म आता है, ठीक है। तो वुड you like होगा, would you like to have some fries along with your coffee sir, ask the waiter. तो लाइक होगा लाइक्ड के जगह। आंसर कौन सा हो जाएगा, ए पार्ट में एरर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The supervisor wanted to know the pros and cons of the issue. क्या होगा, कौन से पार्ट में एरर? उम्मीद है आपने कर लिया होगा। देखिए टू नॉन, टू के साथ क्या आता है, वर्ब का बेस फॉर्म आता है। ये सब माने बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। तो क्या होगा answer, the supervisor wanted to know, क्योंकि टू के साथ क्या आएगा, वर्ब का बेस फॉर्म आता है, ठीक है। The supervisor wanted to know the pros and cons of the issue, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Raman putted the vegetables in the frying pan and after adding some water close close the lid. इसके साथ इसका, इसके कौन से पार्ट में एरर है, तो इसके पहले वाले पार्ट यानी पहला वाला पार्ट कहाँ दिया गया है, डी नंबर पे दिया गया है, राम पुटेड द वेजिटेबल्स। देखिए पुट का मतलब होता है रखना, ठीक है, और उसका पास्ट टेंस की बात करें तो वो भी पुट ही होता है, ठीक है। और ये जो पुट लिखा हुआ है ना वो होता है गोल्फ में, ठीक है। तो यहाँ पे तो गोल्फ की बात नहीं हो रहा है, यहाँ रखने की बात हो रहा है। तो यहाँ पे कौन से पार्ट में एरर है, डी पार्ट में, ठीक है। और ये वाला जो पुट है ये यूज़ होता है गोल्फ में, और इसके पास्ट टेंस की बात करें तो ये पुटेड होता है, ठीक है, गोल्फ में, जहाँ पे जो जहाँ पे गोल बॉल जो जहाँ पे जाके गिरता है उसको पुट बोलते हैं, है ना। तो क्या होगा, Raman put the vegetables in the frying pan and after adding some water close the lid. ये यानी कि आंसर कौन सा होगा, डी पार्ट में एरर। आगे बढ़ते हैं। The recruiters were pleased to John's domain knowledge and personality. कौन से पार्ट में एरर है बताइएगा, उम्मीद है आपने कर लिया होगा। तो आंसर क्या होगा, the recruiters were pleased with John's domain, ठीक है, टू डोमेन जोन्स डोमेन नहीं, ठीक है, with John's, with John's domain knowledge and personality, ठीक है। यहाँ पे प्रीपोजिशन का एरर था। आगे बढ़ते हैं। The sea has become an cheap dumping ground for all kind of waste product. इसके कौन से पार्ट में एरर है, एक बार ध्यान से सेंटेंस को पढ़िए, ठीक है। तो देखिएगा कि यहाँ पे जो सेकंड पार्ट है यहाँ पे एन क्यों आ रहा है, एन तो नहीं चाहिए, ए चीफ डंपिंग ग्राउंड है, एन तो ववेल के साथ आना चाहिए या साउंड, ववेल का अगर साउंड कर रहा है तो आना चाहिए, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। तो कौन से पार्ट में, ए पार्ट में ही एरर हो जाएगा। और सही सेंटेंस क्या होगा, the sea has become a cheap dumping ground for all kind of waste products, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Won't you please come to help me along this heavy box, कौन से पार्ट में एरर है आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं, won't you please come to help me along this heavy box होता है, एलोंग विथ, एलोंग विथ होता है ना, एलोंग विथ हैवी बॉक्स, ठीक है, along with this heavy box. तो एलोंग विथ का मतलब क्या होता है, इन ए कंपनी और एट द सेम टाइम, ठीक है। तो आप सेंटेंस को समझ करके पढ़िएगा तो आसानी से आंसर तक पहुंच पाइएगा। तो सही सेंटेंस क्या होगा, won't you please come to help me along with this heavy box, ठीक है। तो एलोंग के साथ विथ नहीं लगा हुआ था, तो आंसर कौन से पार्ट में आएगा, ए, ए पार्ट में। The they have lived in the this apartment since ten years, इसके कौन से पार्ट में एरर होगा, उम्मीद है आपने कर लिया होगा, ठीक है। इसके पार्ट में एरर है कौन सा, सिंस टेन, टेन ईयर, यानी कि पहले पार्ट में। क्यों, देखिए यहाँ पे टेन ईयर दिया हुआ है, यानी कि period of time, period of time के लिए हम लोग फोर लगाते हैं, four ten years, four, four month, ठीक है, इस तरह का। तो और सिंस कहाँ से लगाते हैं कि कोई चीज़ बहुत पहले स्टार्ट हुआ है और अभी तक चल रहा है, जैसे सिंस 1947, सिंस 2000, मैंने अभी तक चल रहा है और 2000 में स्टार्ट हुआ है, ठीक है, वो टाइम पीरियड नहीं दिया हुआ है, ठीक है।
तो टाइम पीरियड की बात करें तो क्या हो सकता है, two weeks, six month, four years. इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, फोर यूज़ करते हैं हम लोग, है ना। तो सही सेंटेंस क्या होगा, they have lived in this apartment for ten years, ठीक है, सही सेंटेंस। तो एरर कौन से पार्ट में है, ए नंबर पार्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The construction of the new business school is led to a sudden rise of population in our area. तो पहले इस मैं हिंट दे देता हूँ, इसमें क्या करना है आपको, टेंस देखना है कि टेंस कौन से इसमें है। तो टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट में, ठीक है। तो उसमें क्या यूज़ होता है, उसमें हैज़ या हैव होता है और पास्ट पार्टिसिपल यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, the construction of the new business school is led होगा या हैज़ लेड होगा, has led to a certain rise of population in our area, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, has led to a certain rise of, ठीक है। He won several accolades for his music composition, क्या होगा, कौन से पार्ट में एरर, देखिए यहाँ पे भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में क्या होता है, उन्हें बहुत सारा अवार्ड दिया गया है, इस तरह का, ठीक है, इस तरह के सेंटेंस होते हैं तो ये, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होते हैं। तो यहाँ पे क्या लगता है, we three लगता है और पा-, पा-, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो यहाँ क्या हो जाएगा, he has, has, has या फिर हैव लगता है और कौन लगता है, we three लगता है। तो he has won several accolades for his music composition, ऐसा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ही विन लिखा हुआ था, लेकिन क्या होगा, ही हैज़ विन वन, ठीक है। तो कौन से पार्ट में एरर, डी पार्ट में। आगे बढ़ते हैं। When she went for a walk, Maya couldn't take off, take off her scarf because it was too much windy. को-, क्या आंसर होगा, कौन से पार्ट में एरर है, उम्मीद है आपने कर लिया होगा। तो एरर है कौन से पार्ट में, टू मच विंडी पे, ठीक है। विंड, विंड, विंडी क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। और टू मच की बात करें तो ये भी एडजेक्टिव है, दो एडजेक्टिव क्या कर रहा है एक जगह, ठीक है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको एडवर्ब बनाना पड़ेगा। एडवर्ब बनाने के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, मच टू लगा सक-, मच टू कर सकते हैं इसको। तो क्या होगा, when she went for a walk Maya couldn't take off, take off her scarf because it was much too windy, ठीक है, ये सही आंसर होगा। तो कौन से पार्ट में एरर था, सी नंबर वाले पार्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। We don't really want a large house, we are looking for some comfort and some convenience on a moderate price. कौन से पार्ट में एरर है आपको ये बताना है। तो यहाँ पे देखिए ध्यान से, some convenience on a moderate price, ऑन संडे ऑन मंडे सुना था, ठीक है। ये क्या होता है, एट ए मॉडरेट प्राइस होता है, कुछ दाम पर कुछ, कुछ पैसे की बात हो तो एट सर्टेन प्राइस, ठीक है। तो कौन से पार्ट में एरर है, यहाँ देखिए मॉडरेट प्राइस कौन से पार्ट में दिया हुआ है, पहले वाले पार्ट में, ए नंबर, ए नंबर में कर, ए नंबर का पार्ट गलत है। तो क्या होगा, we we don't really want a large house, we are looking for some comfort and some convenience at a moderate price. यहाँ पे क्या लिखा था, ऑन ये मॉडरेट, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो कौन से पार्ट में error, A number. Lalita will go to sister's house in Mumbai this summer, इसके कौन से पार्ट में एरर है आपको बताना है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू सिस्टर हाउस। देखिए एक चीज़, Lalita will go to sister's house, देखिए पॉजिटिवनेस तो बता रहा है किसका, किसका सिस्टर्स हाउस, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ पॉजिटिव का डिटरमाइनर जो है वो नहीं बता रहा है, ठीक है, इसलिए ये यहाँ पे इस सेंटेंस में ये करेक्ट, इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ए नंबर में इनकरेक्ट होगा, क्यों, क्योंकि पॉजिटिव का डिटरमाइनर नहीं दिया गया। तो क्या होगा आंसर सही, Lalita will go to her sister's house, माने उसके सिस्टर के घर, ठीक है। तो ये चीज़ मिसिंग था, डायरेक्ट क्या हुआ था, Lalita will go to sister's house. अब किसके सिस्टर हाउस के घर में इस ये तो पता ही नहीं था, मैंने पॉजिटिवनेस दिया है लेकिन पॉजिटिव का डिटरमाइनर नहीं दिया था। इन मुंबई दिस समर ये सेंटेंस हो जाएगा। तो कौन से पार्ट में error, A number. No sooner did Priya get her report card when she started jumping with joy, कौन से पार्ट में एरर है आपको ये बताना है। उम्मीद है आपने आंसर कर लिया होगा, ठीक है। तो कौन सा होगा, देखिए नो सूनर के साथ जो कंजक्शन आता है वो आता है, कंजक्शन आता है वो आता है देन, यहाँ पे लिखा हुआ है वेन, तो ये पार्ट गलत हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, no sooner did Priya get her report card then she started jumping with joy. तो यहाँ पे कुछ कंजंक्शन दिए हुए हैं, इसको पेयर के साथ आते हैं, इसको याद रख लेना है। जैसे बोथ के साथ एड आता है, नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो आता है। तो हम लोग किसकी बात कर रहे थे, नो सूनर का। नो सूनर के साथ कौन आता है, देन आता है। तो यहाँ पे देन होना चाहिए, वेन दिया गया है, ये गलत है, ठीक है। तो इसलिए डी नंबर पार्ट पे एरर है। बाकी सब भी देख लीजिए, हार्डली और स्कार्सली दोनों के साथ क्या आता है, वेन, वेन आता है। तो ये तीनों में कन्फ्यूज़न थोड़ा सा होता है, आपको याद रखने का तरीका बता रहा हूँ। देखिए लास्ट में एल वाई है, वाई के बगल में कौन आता है, डब्लू आता है। यहाँ पे भी वाई क्या है तो बगल में कौन है, डब्लू। और नो सुनर में वाई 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 तो आता नहीं है, तो इसलिए देन लगाते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। तो नो सुनर के साथ देन, हार्डली और स्कार्सली के साथ वेन. इसमें आंसर क्या हो जाएगा, D number. Four of earliest civilization of the world were located on the bank of और नियर लार्ज रिवर। इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। देखिए एक नोटिस कीजिए, आंसर कर लिया होगा आपने। तो एक चीज़ नोटिस की है कि फोर ऑफ अर्लीएस्ट, अर्लीएस्ट बोला है तो इसका मतलब क्या हो जा रहा है, सुपरलेटिव फॉर्म में आ रहा है अर्ली का, ठीक है। तो जब सुपरलेटिव आ रहा है तो डिफिनेट आर्टिकल तो आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होगा, फोर ऑफ द अर्लीएस्ट, तो देख लीजिए four of the earliest civilization of the world were located on the bank of और नियर लार्ज रिवर। तो आंसर कौन से पार्ट में है, माने गलत गलती कौन से पार्ट में, ए नंबर पार्ट में, ठीक है।
The visitor complain at the poor accommodation they were provided during the tour. Tour के दौरान जो पुअर अकोमोडेशन दिया गया था वो लोग विजिटर्स क्या कर रहे थे, कंप्लेन कर रहे थे। तो एट द पुअर एकोमोडेशन करेगा, एट, एट तो नहीं होता है, ठीक है, अबाउट द पुअर एकोमोडेशन होता है ना, तो कौन से पार्ट में एरर हो जाएगा, इसी पार्ट में। एट द पुअर एकोमोडेशन कहाँ है, यहाँ पे, ठीक है, तो क्या होगा, अबाउट द पुअर एकोमोडेशन होगा, ठीक है। अबाउट एट समवन मैंने किसी और पे गुस्सा कर रहे हैं तो एट समवन, आप किसी, किसी चीज़ के बारे में गुस्सा कर रहे हैं तो अबाउट समथिंग, ठीक है, तो क्या होगा, अबाउट पुअर एकोमोडेशन हो जाएगा। The visitor complaint about the poor accommodation हो जाएगा। तो कौन से पार्ट में एरर है, बी नंबर पार्ट में। और एक मत के वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा अगर अच्छा लगता है तो, और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहें और आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होते रहें, ठीक है। तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। The weather is much more warmer than it was few days before. इसके कौन से पार्ट में एरर है इस सेंटेंस के, तो यहाँ पे क्या होगा, मोर, मोर वार्मर, ठीक है, इस पार्ट में एरर है। क्यों, देखिए वार्मर का मतलब क्या होता है, वार्म से आया वार्मर, यानी कि कंपेयर कर रहे हैं, और यहाँ पे then भी लगा हुआ है, ठीक है, तो कंपेरेटिव डिग्री है। तो जब एक बार वार्मर बता के हम कंपेयर कर ही दे रहे हैं तो फिर यहाँ पे मोर लगने का क्या ज़रूरत है, ठीक है, मोर बता के भी कंपेयर कर रहे हैं यहाँ पे, यानी पे यहाँ पे यानी पे क्या, क्या हो रहा है, यहाँ पे सुपरफ्लुअस यूज़ हो रहा है, माने एक से ज़्यादा यूज़ हो रहा है एक ही चीज़ का, ठीक है, तो मोर तो हट जाएगा, समझ में आ रहा है, यानी कि डबल कंपेरेटिव लगा रहे हैं हम सिंगल सेंटेंस में, डबल कंपेरेटिव। मोर का मतलब भी ज़्यादा होता है, वार्मर का मतलब इतना तो ज़्यादा कंपेयर कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, तो इसलिए क्या होगा, the weather is much warmer than it was few days before, तो ये वाला मोर हट जाएगा। कौन से पार्ट में एरर, डी नंबर पार्ट में। Ranveer could not went to the award ceremony as he was busy shooting for a film in the Maldives. कौन से पार्ट में एरर है आपको ये बताना है। आंसर कर दिया होगा आपने, कौन से पार्ट में एरर है, रणवीर कुड नॉट वेंट। देखिए यहाँ पे एरर क्या होगा, कुड आ रहा है, कुड क्या होता है, मॉडल्स होता है, मॉडल्स के साथ क्या आना चाहिए, मॉडल के साथ बेस फॉर्म आना चाहिए वर्ब का, ठीक है, और यहाँ पे क्या लिखा हो, वेंट, वेंट तो बेस फॉर्म नहीं होता है, ठीक है, तो क्या होगा, रणवीर कुड नॉट गो, तो क्या होगा, Ranveer could not go to the award ceremony as he was busy shooting for a film in the Maldives. समझ में आया, तो वेंट के जगह कुड गो होगा। और कौन से पार्ट में एरर है, डी नंबर पार्ट में, रणवीर कुड नॉट वेंट में एरर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Modern science have broken many myth about our food and diet. कौन से पार्ट में एरर है आपको बताना है।
तो ये हो जाएगा। देखिए मॉडर्न साइंस क्या अनकाउंटेबल नाउन है, और अनकाउंटेबल नाउन के साथ क्या लगाते हैं हम लोग, सिंगुलर वर्ब, सिंगुलर लगाते हैं, ठीक है। तो होगा क्या, modern science has broken, have broken तो नहीं होगा, ठीक है। मॉडर्न साउंड हैज़ ब्रोकन यहाँ पे दिया हुआ था हैव ब्रोकन, तो यही पार्ट में गलत है, तो ये पार्ट कौन से इसमें लिखा गया है, डी नंबर में, मॉडर्न साइंस हैव होगा क्या, मॉडर्न साइंस हैज़, ठीक है, answer. Next, at the last meeting which took place in November, half of the members submitted their resignation on protest. इसके कौन से पार्ट में, इस सेंटेंस के कौन से पार्ट में एरर है आपको बताना है, ठीक है। तो आपने पढ़ लिया होगा। देखिए, at last meeting which took place in November, half of the members submitted their resignation on protest. Protest पे कर रहे हैं या फिर एट इन प्रोटेस्ट होगा, ठीक है, इन प्रोटेस्ट होगा, क्योंकि प्रोटेस्ट में रिजिग्नेशन दे रहे हैं, प्रोटेस्ट पर रिजिग्नेशन नहीं, ठीक है। तो क्या होगा, रिजिग्नेशन इन प्रोटेस्ट हो जाएगा, यानी कि कौन सा पार्ट में एरर है, ये वाला देखिए, ये वाला बी नंबर में एरर है, दियर रिजिग्नेशन ऑन प्रोटेस्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। My brother who live in Pune is arriving tomorrow, कौन से पार्ट में एरर है जल्दी बताना है। आंसर कर लिया होगा आपने, तो कौन से पार्ट में एरर है, माई ब्रदर, देखिए सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी क्या आना चाहिए, सिंगुलर आना चाहिए। सिंगुलर वर्ब कैसे बनाते हैं, एस लगा करके, एस या ई एस, ठीक है। लीव ही तो है, तो लीव्स, लीव के जगह क्या हो जाएगा, लीव्स। तो सेंटेंस क्या होगा, my brother who lives in Pune is arriving tomorrow, तभी तो सिंगुलर वर्ब आएगा, ठीक है। तो क्या होगा, लीव्स हो जाएगा, यहाँ पे लीव दिया हुआ था, तो ये वाला पार्ट खोजिए कौन सा इसमें है, सी नंबर में एरर हो जाएगा, ठीक है। One of the biggest enterprises enterprise in India is declaring a lockout, इनमें से कौन से पार्ट में एरर है, तो ये हो जाएगा one of the biggest enterprise, कहाँ पे है, ए नंबर पे, ठीक है। जब कंपैरिजन हो, ठीक है, one of the biggest enterprise, एक का बाकी सबसे कंपेयर हो, तो क्या होता है वहाँ पे जो इंटरप्राइज इंटरप्राइज है वो क्या हो जाएगा, इंटरप्राइसेज हो जाएगा, क्योंकि बाकी सबके साथ कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। और ऐसे भी याद रख सकते हैं आप कि वन ऑफ द के साथ नाउन जो है वो प्लूरल लगता है और वर्ब जो है वो सिंगुलर लगता है। जैसे यहाँ पे देखिए वर्ब सिंगुलर है, यहाँ पे तो मैंने बता दिया कि यहाँ पे इंटरप्राइजेज आ जाएगा, यानी कि नाउन जो है वो प्लूरल आएगा, लेकिन वर्ब फिर क्या आएगा, वर्ब सिंगुलर आएगा। अगर यहाँ पे आर लिखा हुआ रहता वो गलत हो जाता, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, वन ऑफ द के साथ नाउन प्लूरल आता है और वर्ब सिंगुलर आता है, ठीक है। ये लिख लीजिए कहीं पे। सेंटेंस क्या हुआ, one of the biggest enterprises in India is declaring as lockout. कौन से पार्ट में एरर, ए नंबर पार्ट में। I never miss a cricket match as I am fond of cricket from childhood, ठीक है। तो कौन से पार्ट में एरर है आपको बताना है।
फ्रॉम क्या बताता है? फ्रॉम तो डायरेक्शन बताता है, फ्रॉम और क्या बताता है? टाइम बताता है, from eight P M to ten P M, ऐसा कुछ, ठीक है। फ्रॉम चाइल्डहुड तो नहीं होगा, मैंने बचपन से स्टार्ट हुआ है और अभी तक चल रहा है, ठीक है। तो उसके लिए तो सिंस लगाते हैं हम लोग कि आपको पहले स्टार्ट हुआ है और अभी भी चल रहा है, तो यहाँ इस पार्ट में एरर हो जाएगा। फ्रॉम चाइल्डहुड कौन से वाले पार्ट में? ए नंबर पार्ट में, तो ये वाला गलत हो जाएगा, ठीक है, यही आंसर होगा। होगा क्या? I never miss a cricket match as, as I am fond of cricket since childhood होगा, ठीक है। मैंने पहले से ही चाइल्डहुड से ही वो क्रिकेट मैच को मिस नहीं करता था, <clears throat> ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Several prominent film star have appeared on television on behalf of awareness about hand hygiene. तो इसके कौन से पार्ट में एरर है? आपने आंसर कर लिया होगा, तो कौन से पार्ट में? On behalf of awareness, on behalf of, on behalf of someone, ठीक है। ऑन बिहाफ ऑफ अवेयरनेस का भी माने इस तरह का सेंटेंस यहाँ तो GRAMMATICAL ERROR पता चल रहा है पूरा, ठीक है। तो क्या होगा? ऑन बिहाफ ऑफ समवन, ठीक है, सुने होंगे। तो several prominent film star have appeared on television to raise awareness about hand hygiene, ये सही होगा, ठीक है। तो कौन से पार्ट में? सी नंबर पार्ट में एरर है। ऑन बिहाफ ऑफ अवेयरनेस तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है, तो यहीं से एरर पता चल जा रहा है। The army march fearless toward the enemy cantonment. Cantonment का मतलब होता है कैंप, ठीक है। तो क्या होगा आंसर? देखिए मार्च क्या है? मार्च है वर्ब, ठीक है। वर्ब को डिस्क्राइब कौन करता है? एडवर्ब। तो एडवर्ब होना चाहिए था, यहाँ पे क्या है? फियरलेस। फियरलेस क्या होता है? एडजेक्टिव होता है। तो इसके साथ क्या चाहिए? एल वाई लगा देंगे तो ठीक है, एल वाई लगा देंगे तो एडवर्ब बन जाएगा, तो सही होगा सेंटेंस। तो कौन से पार्ट में एरर? मार्च फियरलेस, कौन से पार्ट में एरर होगा? डी नंबर पार्ट में। तो क्या होगा? March fearlessly, the army march fearlessly towards the enemy cantonment, ठीक है। बाकी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। Mister Rao asked the newcomer to his office if he will minded working late that day. क्या होगा आंसर? ठीक है, कौन से पार्ट में एरर हो जाएगा? उम्मीद है आपने कर लिया होगा। तो देखिए वो ये कह रहे हैं ना, मैंने पूछ रहे हैं कि आप लोगों को बुरा नहीं लगेगा, है ना, आप लोग माइंड नहीं करेंगे, तो वुड लगेगा ना, विल तो नहीं लग सकता है, चाहत की बात बोल रहे हैं ना, ठीक है। तो क्या होगा, कौन से पार्ट में एरर? बी नंबर पार्ट में एरर। क्या आंसर क्या होगा? Mister Rao asked the newcomer to his office if he would mind. देखिए वुड आ गया, विल, विल तो नहीं लगेगा, ये कंफर्म है, तो विल की जगह क्या लगाया? वुड, और वुड के साथ क्या आएगा? माइंडेड तो आएगा नहीं, माइंड आएगा, वर्किंग लेट दैट डे, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। यानी कि कौन सा पार्ट में एरर? बी पार्ट में error. The concept become too much clear to me after my tutor, tutor showed me the diagram.
क्या होगा? देखिए टू मच माने जितना एक्सपेक्ट किए थे उससे ज़्यादा, ठीक है, यानी कि कंपैरिजन हो रहा है। कंपैरिजन होगा तो क्या होगा? क्लियर की जगह क्या होना चाहिए? क्लियरर होना चाहिए, क्योंकि कंपैरिजन कर रहे हैं हम लोग। The concept become too much clear, तो क्या हो जाएगा? टू मच क्लियरर हो जाएगा, ठीक है। क्लियर तो हो जाएगा एडजेक्टिव फॉर्म, और कंपेरेटिव की बात करें तो क्लियरर हो जाएगा। तो the concept become too much clearer to my after my tutor showed me the diagram, ठीक है। कौन से पार्ट में error? D number. It is misleading to imagine that computers can think same like human beings. कौन से पार्ट में एरर होगा? सेम का मतलब क्या होता है? सिमिलर, एक जैसा, और लाइक का मतलब क्या होता है? एक जैसा। तो दो, दो सेम वर्ड तो हम लोग एक ही जगह यूज़ कर रहे हैं, तो होता क्या एक्चुअली? एक्चुअली में यूज़ होता है सेम एज ह्यूमन बीइंग या लाइक ह्यूमन बीइंग, ये हो सकता था, लेकिन सेम भी लिखा हुआ है, लाइक भी लिखा हुआ है, तो इसको हटा करके क्या लिखे हम लोग? सेम एज। तो कौन से पार्ट में एरर है? सेम एज कहाँ पे है? ये वाला बी वाले पार्ट में एरर है, यानी कि यही सही आंसर होगा। समझ में आ गया? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The balloon flew up as soon as the man cutting the string, ठीक है। तो पहले से टेंस को देखिए, टेंस कौन से फॉर्म में है, सेंटेंस कौन से टेंस में है, हो गया होगा, आपने कर लिया होगा। तो देखिए सेंटेंस क्या है? पास्ट टेंस में है। द मैन फ्लू अप, यहीं से तो पकड़ में आ रहा है कि सेंटेंस क्या है, पास्ट टेंस में। और ठीक है, वर्ब कौन सा, वर्ब भी तो पास्ट टेंस वाला ही यूज़ होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए कटिंग लिखा हुआ है, तो क्या हुआ, कट हो जाएगा। The balloon flew up as soon as the man cut the string, ठीक है, कौन से पार्ट में error? D number part. The food in the new eatery is much best than the one in R K Puram. अभी अभी हम लोगों ने एक क्वेश्चन किया, क्या होगा, बेस्ट भी लगा हुआ है, देन भी लगा हुआ है, मच भी लगा हुआ है, ठीक है। देन का मतलब क्या होता है, कंपेयर करना, तो बेस्ट तो नहीं लग सकता है, बेस्ट होता तो डिफिनाइट आर्टिकल आता, ठीक है। तो यहाँ पे बेस्ट हटा करके क्या लगेंगे, मच बेटर, ठीक है। कंपेरेटिवली क्या होता है, बेटर होता है, तो much better. The food in the new eatery is, eatery is much better than the one in R K Puram, ठीक है। तो कौन से पार्ट में एरर होगा, ए पार्ट में। The committee agreed that small business has been adversely affect by COVID nineteen, ठीक है। क्या बोला, the committee agreed that small business, कौन से पार्ट में एरर होगा, देखिए यहाँ पे आपने आंसर कर, कर, कर लिया, ठीक है। अब देखिए स्मॉल बिजनेसेस लिखा हुआ था, बिजनेस तो नहीं था, बिजनेसेस बोला है तो क्या होगा, हैव होगा, have been adversely effect affected by COVID nineteen, ठीक है। समझ में आ रहा है, हैज़ किसके साथ आता है, ठीक है, बिजनेस लिखा होता बिजनेस हैज़, ठीक है, बिजनेसेस लिखा हुआ है तो क्या होगा, All those students who are participating in the play have been notified to stay back for rehearsal after 3 pm. कौन से पार्ट में एरर है? ठीक है, फिर से वही सेंटेंस आ रहा है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी कौन सा, पैसिव वॉइस में है। ठीक है, तो all those student who are participating in the play have been notified to stay back for rehearsal after three P M. तो उसी टाइम हम लोग पढ़े थे कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होने से हैज़ हैव तो लगता ही है, ठीक है, और वी थ्री भी लगता है। ठीक है, तो यहाँ पे हैज़ हैव बीन तो लिखा हुआ ही है और वी थ्री तो आना चाहिए था, नोटिफाई लिखा हुआ है तो क्या हुआ, नोटिफाइड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। After entering the town go straight and then take a sharpest turn towards your left to reach the mall. क्या आंसर होगा? तो आपने एरर फाइंड आउट कर लिया होगा कौन से पार्ट में, take a sharpest turn. Sharpest turn बोल के क्या होता है, ठीक है, टेक ए शार्प टर्न बोलते हैं ना। After entering the town go straight and take a sharp turn towards your left to reach the mall. ठीक है, आंसर क्या होगा, ए नंबर में। Sorry, Raman went Raman went with his wife to the village to sold their land. कौन से पार्ट में एरर होगा? ठीक है, आपने कर लिया होगा कौन से पार्ट में एरर है। तो यहाँ देखिए टू के साथ सोल्ड, ये सब तो ठीक है कि पास्ट में है, लेकिन टू सोल्ड कैसे, टू टू के साथ कौन सा फॉर्म आता है, बे वर्ब का बेस फॉर्म आता है। तो वर्ब का बेस फॉर्म क्या होता है, सेल होगा, सोल्ड तो नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, Raman went with his wife to the village to sell their land. ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Mithila art tradition is passed on from one generation through a next by the children watching and helping their mothers and grandmothers. Options ये दिए गए हैं, आप वीडियो को पॉज करके आंसर कीजिए। ठीक है, आंसर कर लिया होगा आपने। कौन से पार्ट में एरर है, देखिए from one generation through, through का मतलब तो किसके जरिए, किसी के जरिए हो रहा है कि ये तो बोल रहा है from one generation to N to the next generation, इस तरह का होता है ना sentence. Mithila art tradition is pass from one generation to the next by childrens watching help and helping their mothers and grandmothers. ये थ्रू तो नहीं आना चाहिए था, किसी के जरिए तो नहीं हो रहा कुछ। ठीक है, तो क्या होगा, Mithila art tradition is pass from one generation to the next generation by children watching help and helping their mothers and grandmothers. समझ में आया? थ्रू का मतलब यहाँ तो जरिए हो रहा था, ठीक है, तो जरिए इसके साथ लग सकता था, बट यहाँ तो जनरेशन टू जनरेशन की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो कौन से पार्ट में एरर होगा, ए, ए नंबर पार्ट में एरर होगा। ठीक है, तो ये था सारे क्वेश्चंस 2021 में पूछे गए थे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे इंग्लिश के। ठीक है, thank you so much for watching.